जय जय सिया Ram. रामायण की कथाएं और रामायण के जितने भी पात्र हैं, सभी पात्रों पर अगर गौर करिएगा, सभी पात्र अपने आप में अनूठे थे। सभी पात्रों का अपना एक अलग महत्व था और सभी पात्र जो थे वो किसी न किसी के अवतार थे और कहीं न कहीं उनका ईश्वर से कनेक्शन था। क्योंकि रामायण जो था, जो कि किताबें लिखी गई है और रामायण का जो चरित्र था वो अद्वितीय है पूरे ब्रह्मांड में। रामायण और Ram के समय का ऐसी कहानियाँ और ऐसे राजा और ऐसे पात्र ना कभी धरती पर थे और ना कभी होंगे। इसलिए Ram जन जन के नायक हैं। Ram इस युग के ही नहीं, जब तक सूरज और चांद रहेगा तब तक Ram जो है वो इस तमाम मानव जाति के कल्याण के लिए सर्वदा जो है वो आते रहेंगे, आए हैं और उनका नाम मात्र से ही लोगों का कल्याण होने वाला है। यही कारण है कि चाहे आप हिंदुस्तान में रहें या किसी अन्य देश में, रामायण को लोग बड़ा ही आस्था और ज्ञान के लिए जाना जाता है। रामायण को लोग एक बहुत ही पवित्र धर्म ग्रंथ माना जाता है, क्योंकि रामायण में एक ऐसा भी कहीं नहीं है जिसमें किसी भी धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंचाता है। आज हम बात करेंगे रामायण में एक ऐसे पात्र का जिसके बिना रामायण की कहानी जो है ना एकदम अधूरी है। जी हाँ, हम बात करेंगे विभीषण। रामायण का एक प्रमुख पात्र थे। विभीषण जो थे वो रावण के भाई थे। जी हाँ, वो रावण के भाई थे। विभीषण बहुत ही बड़े Ram भक्त भी थे। जहाँ जब भी उठते थे, जहाँ भी जाते थे, सुबह शाम उठते बैठते भगवान Ram को याद करते थे विभीषण। उन्होंने उन्हें लंका में रहते हुए भी Ram की भक्ति की थी। आप सोचिए, जब रावण जैसा आतताई वहाँ रह रहा था तो वहाँ भी विभीषण जो थे वो Ram का ही धुन जपते थे, Ram को ही याद करते थे। ऐसे थे विभीषण। जहाँ भगवान Ram का शत्रु रावण का राज था, विभीषण रावण का सबसे छोटा भाई था जिसने लंका पर शासन किया था। जी हाँ, सभी जानते हैं कि लंका पर जो था वो रावण का शासन था और रावण का छोटा भाई थे विभीषण। यह ऋषि पुलस्त्य के पुत्र ऋषि श्रवा और केकसी के सबसे छोटे पुत्र थे। जी हाँ, लंका के राजा रावण इनके बड़े भाई थे। बड़े भाई तो थे, लेकिन दोनों के बीच का जो दूरी था, दोनों के बीच का जो चरित्र था, दोनों की जो कहानियाँ थीं, वो नदी के दो किनारे के समान था। जी हाँ, रावण जहाँ हमेशा अनैतिक कार्यों में संलिप्त रहता था, वहीं जो था विभीषण हमेशा धार्मिक कार्यों में संलिप्त रहते थे।
विभीषण हमेशा सत्य के मार्ग पर चलना चलना चाहते थे। वहीं रावण जो था अहंकारी था, उसमें ताकत बहुत था, ज्ञान भी बहुत था, लेकिन वो विवेकहीन था। वो हमेशा सत्य के रास्ते से छोड़कर असत्य के मार्गों पर ही ज़्यादा रहना चाहते थे। विभीषण राक्षस जाति के थे, लेकिन वे पवित्र थे, वो Ram के भक्त थे। उनका व्यवहार सच्चे ब्राह्मण जैसा था। वो ना कोई ज़्यादा वस्त्र पहनते थे, ना कोई ज़्यादा जेवर पहनते थे, ना सोना चांदी का ज़्यादा इस्तेमाल करते थे। वो हमेशा एक सच्चे ब्राह्मण तपस्वी के भेष में रहते थे। उन्होंने अपने बड़े भाई के साथ ब्रह्मा जी की तपस्या की थी। दोनों भाई लगभग जो था सौ वर्षों तक तपस्या करते रहे। तपस्या करके दोनों भाई एक ही साथ बैठे थे ब्रह्मा जी को तपस्या करने के लिए। ब्रह्मा जी इनकी तपस्या से बिल्कुल प्रसन्न हो गए। ब्रह्मा जी ने कहा कि तुम दोनों कोई वरदान मांगो, मैं तुम्हारी तपस्या से मैं बिल्कुल प्रसन्न हूँ। रावण जो था वो अतुल शक्ति मांगा। उन्होंने उसने कहा कि हम तीनों लोगों पर विजय प्राप्त करना चाहते हैं। ब्राह्मण का बेस में थे ही उस समय विभीषण। ये सुन रहे थे, सोच रहे थे कि मेरा भाई क्या माँगता है, क्योंकि बड़ा था तो रावण को ही पहले मौका मिला। रावण ने कहा कि प्रभु अगर हमें कुछ देना ही चाहते हैं तो हम इस तीनों लोक पर जो है हम विजय प्राप्त करना चाहते हैं और हम अमर होना चाहते हैं। ब्रह्मा जी कहे कि ऐसा तो संभव नहीं है। रावण ने कहा कि अगर ऐसा संभव नहीं है तो मुझे वरदान नहीं चाहिए। अब ब्रह्मा जी असमंजस में पड़ गए कि इसके साथ क्या किया जाए। ब्रह्मा ने कहा कि ठीक है, लेकिन जो इस पृथ्वी पर आया है उसे तो मरना ही होगा। तब लंकापति रावण ने कहा कि ठीक है प्रभु, जो आप कहिए। तब ब्रह्मा जी ने कहा कि तुम्हारी मृत्यु जो है वो एक मानव के माध्यम से होगा, तुम एक आदमी से मरोगे। रावण उस समय बहुत जोर जोर से हंसा कि जब हमें देवता पराजित नहीं कर सकते हैं तो भला एक मनुष्य कैसे पराजित हो सकता है। लेकिन ब्रह्मा जी कहे कि ठीक है, ऐसा ही होगा, और कह के चले गए। उसके बाद विभीषण की बारी आई। विभीषण को को मांगने के लिए बोले ब्रह्मा जी। विभीषण ने कहा कि प्रभु हमें ऐसा वरदान दीजिए जो जो मैं हमेशा सत्य के मार्ग पर मैं चलता रहूं, कभी सत्य के मार्ग से मैं भटकूं नहीं। ब्रह्मा जी ने उन्हें भी वरदान दे करके चले गए। अब दोनों अपने अपने कार्य में संलिप्त हो गए। तो ऐसी ये कहानी थी। आप ये भी जानिए कि शासन विधि जो था पुराण के अनुसार अपने ज्येष्ठ भ्राता रावण की मृत्यु के बाद विभीषण ही जो थे वो लंका का राजा बने थे। विभीषण का जन्म लंका में हुआ था। अब इनके वाइफ की बात कर लेते हैं। इनके जीवन संगनी का नाम था शर्मा। विभीषण का संतान भी था, उसका नाम था त्रिजटा, जो माता सीता को सेवा करती थी। उनका घराना था पुलस्त्य, पिता का नाम था विश्रवा, माता जो थी इन जो विभीषण की जो माता थी निक्षार्थ था। आइए धर्म जो मानते थे वो सनातन धर्म मानते थे। विभीषण जी हाँ, ये जो धर्म मानते थे <clears throat> ये सभी सनातन मानते थे और रावण भी सनातन धर्म ही मानता था, वो किसी और धर्म को नहीं मानता था। तो अगर विभीषण नहीं होते तो रावण को विजय पाना बड़ा ही मुश्किल काम था, क्योंकि विभीषण ही जो थे वो रावण के एक एक बात को जानते थे और Ram के विजय में, Ram को विजय का मार्ग प्रशस्त करने में विभीषण का बहुत बड़ा योगदान था। और विभीषण, हालांकि लोग नहीं चाहते हैं कि विभीषण उसके घर में कोई पैदा हो, लेकिन विभीषण के अगर चरित्र की बात की जाए, उसके विचारों की बात किया जाए, तो विभीषण वास्तव में एक नेक दिल इंसान थे और वो मानव जाति के कल्याण के लिए अपने वंश को बचाने का पूरा प्रयास किया। जितना हो सका उन्होंने रावण को कुमार्ग से मार्ग पर लाने का पूरा प्रयत्न किया। लेकिन कहा जाता है ना कि जिसकी जो गति होती है उसे आप रोक नहीं सकते हैं। तो आपको विभीषण की कहानी कैसी लगी और रामायण का कौन सा ऐसा किरदार है जो आपको सबसे ज़्यादा पसंद आया है, कृपया कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएंगे। और अगर चैनल पर नए हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है कि कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को दबा दे ताकि आपको इस तरह का वीडियो मिलता रहे। प्रेम से बोलिए जय जय सिया Ram, जय जय सिया Ram.